हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल स्टड़ी वी सजिंसर में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको टाप 10 कुईस्चन बताने वाला हूँ इस वीडियो को जरूर पूरा देखिए क्योंकि आपका पेपर एक्जम नस्दीक है और जो कुईस्चन आपको बता जा रहा है फाल तो कुईस्चन नहीं है जो की एक्जाम में संभावित प्रस्न है कि एक्जाम में आ सकते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको मतलब निकल पाएगा कुईस्चन नमबर वन देखिए यहां पर लिखा है पानी की एक टंकी छा मीटर लंबी चार मीटर चोड़ी और एक सही एक बटा दो मीटर उची है उस पानी की टंकी की धाड़ता है आप संदिया 24 गन मीटर, 36 गन मीटर, 11 से बटा दो गन मीटर, 16 गन मीटर तो देखिए पानी की जो टंकी होती है, यह पानी की जो टंकी है, यह कैसे होते है आयता कार होते है क्योंकि इसमें लंबाई माली जी चा मीटर लंबी है चार मीटर क्या है, चोड़ी है और एक सही एक बटा दो मीटर क्या है उची है ठीक है ये हाइट उचाई है तो हमसे पूछ रहा है टंकी की धारता क्या होगी मतलब टंकी कितने लीटर की है तो टंकी की धारता बताने के लिए हमको सूत लगाना पड़ेगा लंबाई गुड़े चोड़ाई गुड़े उचाई क्योंकि टंकी कायता निकलना है तो लंबाई कितना 6 मीटर और चोड़ाई कितना 4 और उचाई कितना 1 सही एक बटा 2 तो इसको हम बदलेंगे 2 एक अनम 2 3 बटा 2 तो काट ये 2 एक अनम 2 2 दो दो नी 4 छे कपाड़ दो बार 6 दो नी बारा बारतियाई 36 घान मीटर यनि आपका दूसरा विकल्पो सही है ठीक है चलिए अगला कुश्चन देखते हैं दूसरा कुश्चन देखते हैं दोकिए यहाँ पाली का 20 मीटर लंबी तथा 10 मीटर चोड़ी एक आथा का टंकी में दो मीटर गहराई तक पानी है इसके पानी को 10 मीटर लंबी तथा 5 मीटर चोड़ी एक दूसरी आथा का टंकी में डाल दिया जाए तो दूसरी टंकी में पानी की गहराई क्या होगी तो ध्यान से समझेगा मान लिजे कि एक टंकी ये है और एक टंकी ये है और इस टंकी की दोखो लंबाई कितना दिया 20 मीटर लंबी 10 मीटर के दिया चोड़ी एक आता का टंकी में 2 मीटर गहराई मतलब कि जो पहली टंकी है इसकी गहराई 2 मीटर लंबाई 20 मीटर और चोड़ाई 10 मीटर है तो अगर हम पहली टंकी का आयतन निकाले तो क्या होगा बीस गुड़े दस गुड़े दो क्योंकि लंबाई गुड़े चोड़ाई गुड़े उचाई टंकी का आयतन बराबर ऐसे हम दूसरी टंकी का आयतन निकाले तो देखो लंबाई कितना दिया दस तो यहां पर हम क्या लिखेंग ठीक है देखो यहां 10 से यह 10 कैंसिल हो गया पांच के नम पांच पांचोग 20 चार गुड़ी दो करेंगे तो चार दुना कितना हो जाएगा 8 बरावर क्या हो जाएगा यह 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 बरावर 8 मीटर यह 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 आपका किसमयार आप पहला विकल्पो सही हो जाएगा जो दूसरे टब्की की गहराई होगी वो 8 मीटर होगी ठीक है चलिए अगला कुश्चन देखते हैं यहां पर लिखा है 14.444 तथा 20.468 का निकर्तम सम्वे तक मान ग्याद किजिए ठीक है तो बताइए कि इसका निकर्तम सम्वे तक मान क्या होगा तो यहां पर देखो 14.444 तो इसका नियम क्या कहता है कि यहां से यहां से इसके पांचवे अंक तक एक दो तीन चार पांचवे अंक पे अगर यहां पर जैसे चार है अगर यहां पर पांचवे एंग पर पांच से अधिक हो जाए तो पॉइंट के दूसरे अस्थान पर एक एंग को बढ़ा दिये जाता है ठीक है कब जब यहां पर यहां से पांचवे एंग पर और यहां से दसमलो के बाद तीसरे एंग पर अगर 5 से अधिक हो जाए तो हम दूसरे एंग पर एक एंग बढ़ा देते हैं अगर 5 से छोटा रहे तो सेव महिची लिखते हैं तो 14 दसंदो 4 चारिस को हम लिख सकते हैं ठीक है अब उसके बाद दूसरी कंडिशन लिखे 20.468 अब ध्यान दीजिएगा इसमें देखो यहां से अगर हम गीने तो यहां 52 एंग पर यानि 5 से ज़्यादा हो गया जब 5 से ज़्यादा हो जाए तो यहां पर हम क्या करते हैं दूसरे अस्थान पर एक एंग को बढ़ा देते हैं लिख सकते हैं 20.47 तो किसमें आ रहा है 14.44 और 20.47 यनि आपका दूसरा विकल्पो सही हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कुश्चन देखते हैं अगला कुश्चन बताइए कि इसमें कौन सा एंसर एकदम सही होगा जल्दी से बताइए देखिए यहां पर लिखा 2- 3- 4- 3- 2- तो सबसे पहले हम इसी बार कौश्चन को तोड़ेंगे ठीक है तो ध्यान दीजिएगा अगर हम 3 में से 2 घटाएद कितना बचेगा 1 तीन में से 2 घटाएद कितना बचेगा 1 तीन ठीक है अब यहां 3 में से 3 घटाएद कितना बचेगा 0 आप 2 में से 0 घटाएद कितना बचेगा 2 यनि आपका तीसरा भी घल्पो सही हो जाएगा ठीक है इसको दिमाग से फटाफट जल्दी कर लेंगे इसके बाद हम अगला कुश्चन देखते हैं चलिए बताइए कि इसका एंसर क्या होगा इसका एंसा आप कमेंट में बताएगे यह थोड़ा सा क्या होगा तो चलिए देखते है देखे 1.32 पे क्या लगा है स्क्वाइर मतलब इसको हम दो बार लिख सकते हैं तो इसको हम ऐसा लिखें कि 1.32 multiply 1.32 और देखो यह डिवाइड में डिवाइड मतलब क्या होता है बटा यानि भाग तो इसको हम 0.33 और multiply क्या होगे तो इसको देखो यहां पर 2 आंगे बाद पॉइंट है और यहां पर भी दो आंगे बाद पॉइंट यानि यह दोनो पॉइंट क्छतम हो गए तो यह पॉइंट जब cancel हो गया तो अगर हम इसको चार बार करें 233 करने नम 334 को कितना होता है 134 तेरा चार से हम इसमें गुड़ा करेंगे फिर उसके बाद जो आएगा हम इसमें गुड़ा करेंगे तो गुड़ा करने पर आपका आएगा 25.344 यानि 25.344 आपका चौथा भी कल्प से हो जाएगा आप इसका multiply खुद कर लेंगे ठीक है 2.5 डिवाइड 0.5 multiply 0.1 सब्ट्रेक 0.05 को सरल करने पर क्या परिडाम आता है तो ध्यान से देखिएगा यहां पर भी एक अंग के बात पॉइंट है और यहां पर भी एक अंग के बात पॉइंट है जब दोनों तरब पॉइंट समान रहे तो यह decimal decimal कैंसील हो जाएंगे ठीक अब 5 से इसमें मुड़ा करेंगे तो क्या आएगा 0.5 आएगा माइनस 0.05 अब इसमें हम घटाएंगे देखो 0.5 में 0.05 घटाएंगे तो यहां पर 0 माल लेते हैं तो 10 में से 5 करेंगे 5 आएगा यहां बचेगा 4 ठीक है यहां पॉइंट यहां 0 यहां 0.45 आपका पहला विक है ठीक है तो डिवाइड को सबसे पहले हम हल करते हैं तो देखिए यहां पर लिखा है साथ बटा तीन गुड़े दो बटा तीन यह डिवाइड में माल्टिप्लाइम हो जाएगा 5 बाई 3 और पूरे का बटा क्या देखो 2 प्लस 1 राइट तो इसको हम लिखें टू प्लस 3 क 3 2 5 बटा 3 ठीक है कुछ कटेगा इसमें कुछ नहीं कट रहा है तो इसका हम गुड़ा करेंगे साथ दू नीचे उदा पंचे सत्तर हो गया ठीक है बटे में क्या हो गया तीन गुड़े देखो क्या बटा तीन गुड़े ऐसे आएगा एक हो जाएगा और नव गुड़े ग सत्तर बटा नुन्यानवे आपका अंसर होगा यनि आपका दूसरा विकल्प हो सही है ठीक है चलिए अगला कुईशन देख लेते हैं तो चलिए यह कुईशन आप कमेंट में बताएंगे कि इसका एंसर क्या होने वाला है ठीक है जल्दी से आप इसको कमेंट करके नेक्स वीडियो में बताऊंगा अकर आप नहीं बता पाएंगे तो चलिए लास्ट कुईशन देखिए नौ सही एक बटा तीन डिवाइड थी वाइफाइब का साथ बटा नौ गुड़े चार बटा पांच का अंसर क्या होगा तो सरल करना है तो चलिए देख लेते हैं दे का मतलब होता है गुड़ा तो यहां पर यहां पर भी डिवाइड मतलब माना जाता है नाइन बाई सेवन भी पलट जाएगा फॉर बाई फाइप ऐसे लिखा रहेगा ठीक है अब ध्यान दीजिए कुछ कटेगा इसमें तो देखिए तीन तीरी कनाव हो गया फिर तीन इकन तो यहां पर आपके यह थे कुछ खास कुश्चन जो की बहुत मोस्ट इंपॉर्डंट है इन कुश्चनों को आप ध्यान से पढ़िए अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इस वाली प्लेलिस्ट पर ओकी करेंगे और अगर आप माडल पेपर करना चाहते तो इधर प्लेलिस्ट है